डिस्कस करेंगे आपकी डीडीयू गोरखपुर यूनिवर्सिटी का B.Com.1st semester का एक पेपर है बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन का पेपर वन। उससे रिलेटेड कंप्लीट एमसीक्यू देखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू जो आपके इंटर्म एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इससे पहले भी मैंने कंप्लीट थ्योरी सेशन आपको एक वीडियो में one short revision important topics को कवर किया, आप चैनल पर जाकर देख सकते हो। इसमें सिर्फ एमसीक्यू को हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन है, इससे बाहर आपको कोई भी क्वेश्चन एग्जाम में देखने को नहीं मिलेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी आर्थिक क्रिया नहीं है? वस्तुओं का उत्पादन, पेशा, व्यापार, समाज सेवा। तो कह रहा है एक होता है एक्टिविटीज़ में अगर हम बात करें तो एक इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ होती है, एक नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ होती है। तो यहाँ पर पूछ रहा है कि कौन सा आर्थिक क्रिया नहीं है। वस्तुओं का उत्पादन, पेशा, व्यापार, ये सारी चीज़ें होती हैं, कौन सा पूछा नहीं है? तो समाज सेवा जो हो जाएंगे, डी ऑप्शन बिल्कुल आपका सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेकेंड है, आर्थिक सेवाएं क्या होती हैं? Is equal to व्यवसाय प्लस पेशा, पेशा प्लस रोजगार, व्यवसाय प्लस रोजगार की व्यवसाय प्लस पेशा प्लस रोजगार। तो आर्थिक जो क्रियाएं होती हैं अगर हम बात करें इकोनॉमिक एक्टिविटी, वो होती हैं व्यवसाय, पेशा और रोजगार, मीन्स बिजनेस, प्रोफेशन और एम्प्लॉयमेंट। तो डी ऑप्शन हो जाएगा बिल्कुल आपका सही। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करें, निम्नलिखित में से कौन सा व्यवसायिक क्रिया नहीं है? इसमें से पूछा कौन सा व्यवसायिक क्रिया नहीं है? उत्पादन, विनिमय, रोजगार की परिवहन। तो कौन सा व्यवसायिक क्रिया नहीं है? तो यहाँ आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, विनिमय। ठीक है, एक second. Next question number four है, आचार संहिता में सम्मिलित नहीं किया जाता है। आचार संहिता में अगर हम इसमें कौन सा शामिल नहीं किया जाता है? नियम, बेईमानी, सत्यनिष्ठा की नैतिकता। तो बेईमानी जो है उसमें इंक्लूडेबल नहीं होते हैं। ये सारे जितने भी एमसीक्यू हों उसको मैंने इंग्लिश में भी समझाया एक अलग से वीडियो में, क्योंकि काफ़ी बच्चों के डाउट थे कि मैम इंग्लिश में, और काफ़ी बच्चे हिंदी वाले हैं, तो इसलिए मैंने इस सेशन को हिंदी में जितने एमसीक्यू हैं उसको सॉल्व कराया है और एक अलग वीडियो में सारे इंग्लिश में सॉल्व करवाया है। ठीक हो, तो जिसको भी इंग्लिश में देखना है तो इंग्लिश में देख लो और हिंदी में देखना है तो हिंदी में देखे देख सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फाइव है, वह काम जिसमें पूंजी की आवश्यकता नहीं होती है। तो ऐसा कौन सा काम होता है जिसमें हमें कैपिटल की ज़रूरत होती ही नहीं है? रोजगार, व्यवसाय, उपयुक्त दोनों की पेशा। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा जिसमें पूंजी की आवश्यकता नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्नलिखित में से कौन सा एक व्यवसाय की विशेष विशेषता नहीं है? उत्पादन, पारिश्रमिक, विनिमय, जोखिम तत्व। तो कौन सा एक व्यवसायिक विशेषता नहीं है पूछा है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सिक्स का बिल्कुल सही। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन है, निम्नलिखित में से कौन सा व्यवसाय का उद्देश्य नहीं, एक बिजनेस का ऑब्जेक्टिव नहीं होता है? लाभ अर्जित करना, विनियोग, ग्राहक सृजन, नव परिवर्तन। तो आप लोगों ने ऑब्जेक्टिव्स ऑफ बिजनेस में देखा होगा नई नई चीज़ों को विकसित करना, ठीक है, ग्राहक सृजन, कस्टमर सेटिस्फैक्शन, प्रॉफिट अर्न करना, लेकिन विनियोग जो होता है एक बिजनेस का ऑब्जेक्टिव नहीं होता। तो सी ऑप्शन बिल्कुल हो जाएगा सही।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा व्यवसायिक जोखिम का कारण नहीं है? आ, मतलब बिजनेस रिस्क का कारण नहीं है। मशीनरी की खराबी, बेईमानी कर्मचारी, कुशल प्रबंध की सरकारी नीति में परिवर्तन। तो व्यवसायिक जोखिम का कारण नहीं है तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, कुशल संबंध प्रबंध जो है वो एक व्यवसायिक जोखिम का कारण नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें, क्वेश्चन नंबर नाइन है, व्यवसाय को लाभ क्यों कमाना चाहिए? बिजनेस है उसमें प्रॉफिट क्यों कमाना चाहिए? विकास के लिए। सी है दीर्घकाल तथा जीवित रहने के लिए, ख्याति में वृद्धि के लिए, उपयुक्त सभी। तो व्यवसाय बिजनेस में प्रॉफिट इसलिए कमाना चाहिए ताकि क्या हो, डेवलपमेंट हो, विकास हो, दीर्घकाल तथा जीवित रहने के लिए, ख्याति में वृद्धि हो, गुडविल हमारी बढ़े। तो सारे के सारे ऑप्शन बिल्कुल हो जाएंगे। व्यवसाय में लाभ क्यों कमाना चाहिए, तो उपयुक्त सभी ऑप्शन सही हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन है, दूसरों के लिए किया गया काम जाना जाता है। जो हम दूसरों के लिए काम करते हैं उसको किस नाम से जाना जाता है? व्यवसाय, रोजगार, पेशा के उपयुक्त में से कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा बिल्कुल सही, that is called रोजगार। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, व्यवसाय से क्या तात्पर्य है? व्यवसाय का मतलब क्या होता है? माल का निर्माण, सामाजिक सेवा, माल का क्रय विक्रय की सभी। तो व्यवसाय से क्या मतलब होता है? वहाँ पर क्या होता है? माल का निर्माण करना, सामाजिक सेवा भी देना, माल का विक्रय विक्रय करना। तो व्यवसाय का मतलब सारे के सारे ऑप्शन बिल्कुल यहाँ सही हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बिल्कुल सही। नेक्स्ट है, व्यवसाय का क्या उद्देश्य होता है? भाई बिजनेस का ऑब्जेक्टिव क्या होता है? लाभ कमाना, सेवा करना, पुण्य कमाना, पुण्य कमाना की लाभ और सेवा दोनों। तो व्यवसाय का जो ऑब्जेक्टिव होता है वो डी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, प्रॉफिट कमाना और सर्विस प्रोवाइड करना, दोनों के दोनों चीज़ें होती हैं, तो डी ऑप्शन हो जाएगा सही। नेक्स्ट है, अध्यापक की सेवाएं किसके अंतर्गत आती हैं? प्रत्यक्ष सेवाएं, व्यापार, वाणिज्य, उद्योग। तो अध्यापक की जो सेवाएं हैं वो किसके अंतर्गत आती हैं? प्रत्यक्ष सेवा। देखिए मैंने कंप्लीट बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन का जो फर्स्ट पेपर है, जितने भी B.Com.1st semester के जितने भी पेपर्स हैं उससे रिलेटेड मैंने सारे थ्योरी सेशन, सारे टॉपिक्स को बहुत ईजिली सिंपल वे में विद हैंड रिटन नोट्स सारी चीज़ों को समझाया है। तो चैनल पर जाकर आप देख सकते हो, सारे सब्जेक्ट्स को आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। इसीलिए यहाँ मैं सिर्फ मैं एमसीक्यू को सॉल्व करवा रही हूँ, ज़्यादा डिटेल में एक्सप्लेन नहीं कर रही हूँ क्योंकि सारी चीज़ों को मैंने डिटेल में एक्सप्लेन कर चुका है। नेक्स्ट है, तेल निकालना उद्योग किस श्रेणी में है? उत्पत्ति, निष्कर्षण, निर्माणी, रचनात्मक। तो तेल निकालना उद्योग किस श्रेणी में है? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा बिल्कुल आपका सही। नेक्स्ट है, उद्योग से क्या तात्पर्य है? पदार्थों का निर्माण, माल बेचना, परिश्रम करना, बच्चों को पढ़ाना। तो उद्योग से क्या तात्पर्य है? पदार्थों का क्या करना? निर्माण। That is option number पाँचवें का हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, मछली पकड़ना किस प्रकार का उद्योग है? उत्पत्ति का, निष्कर्षण का, निर्माणी का, रचनात्मक का। तो जो मछली पकड़ना है वो किस प्रकार का उद्योग है? That is option number A, उत्पत्ति का।
नेक्स्ट है, आयात का मतलब क्या होता है? आयात का तात्पर्य क्या है? माल का क्रय करना, विदेश को माल भेजना, विदेश से माल मंगाना कि माल बेचना। तो आयात का यहाँ जो सिंपल सा मतलब अगर हम समझे, विदेश से क्या है, माल मंगाना, ठीक है। तो सेवन का ऑप्शन बी हो जाएगा। निर्यात का क्या तात्पर्य है? विदेश से माल मंगाना, विदेश को माल भेजना, माल का विक्रय करना कि माल का क्रय करना। तो निर्यात का यहाँ तात्पर्य क्या होता है? विदेश को माल क्या है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, विदेश को माल भेजना। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करें, जननिक उद्योग किससे संबंधित है? ये किससे रिलेटेड है? निर्मात्री उद्योग से, कोयले के खनन से, कुक्कुट पालन से कि चीनी उद्योग से? तो जननिक जो उद्योग है वो रिलेटेड है, आपको ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा बिल्कुल सही। नेक्स्ट है, कोयला खनन किससे रिलेटेड है? जननिक उद्योग से, अभी जस्ट मैंने पढ़ाया है अभी, निर्माणी उद्योग से, निष्कर्ष उद्योग से कि संयोजन उद्योग से। तो बी ऑप्शन हो जाएगा बिल्कुल आपका सही यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, उपभोक्ता पदार्थ के अंतर्गत आता है। उपभोक्ता पदार्थ के अंतर्गत क्या चीज़ें आती हैं? मशीन, टाइबिन, उपयुक्त में से कोई नहीं कि कपड़ा। तो कपड़ा जो है वो उपभोक्ता पदार्थ के अंदर क्या है, आता है। व्यक्ति अथवा स्थान की बाधा को दूर करता है। वाणिज्य, जननिक उद्योग, निर्मात्री उद्योग की व्यापार। तो व्यक्ति अथवा स्थान की बाधा दूर करता है वो कौन? That is वाणिज्य। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, बैंकिंग एक भाग है। बैंकिंग एक किस तरह का ये भाग है? निर्माणी उद्योग का, संयोजन उद्योग का, कि बीच सेवा उद्योग का, कि उपयुक्त में से किसी का नहीं। तो बैंकिंग एक तरह का भाग है किसका? सेवा उद्योग का। तो बी ऑप्शन हो जाएगा सही। नेक्स्ट है फोर्टीन है, एक सुरंग तैयार करना संबंधित है। निर्माणी उद्योग से, रचनात्मक उद्योग से, प्राविधिक उद्योग से कि विश्लेषणात्मक उद्योग से। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा रचनात्मक उद्देश्य से, उद्योग से। नेक्स्ट है, मशीन किस चीज़ का एग्जाम्पल है, उदाहरण है? उपभोक्ता पदार्थ का, माध्यमिक पदार्थ का, पूंजीगत पदार्थ का कि उपयुक्त में से कोई नहीं। तो जो मशीन है वो किस चीज़ का एग्जाम्पल है? पूंजीगत पदार्थ का। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा यहाँ पर आपका सही। नेक्स्ट है, व्यावसायिक जो संगठन है, जो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है, वो क्या कला है कि विज्ञान है कि कोई नहीं है कि दोनों है। तो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन की अगर हम बात करें तो वो आर्ट और साइंस क्या है, दोनों है। कला और विज्ञान क्या है, दोनों है, इसलिए सी ऑप्शन हो जाएगा सही। नेक्स्ट है, व्यावसायिक संगठन से क्या आशय है? बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन का मतलब क्या समझा जाता है? व्यवसाय के कार्यों का विभाजन, कार्यों का वितरण की उपविभाजन के उपयुक्त में से सभी। तो व्यवसायिक संगठन का मतलब क्या होता है? सारे के सारे ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएंगे इसमें कि व्यवसाय के कार्यों का क्या करना, विभाजन करना, कार्यों का वितरण करना और उपविभाजन करना। तो 17 का ऑप्शन हो जाएगा option number D. Next question number 18 बात करें, व्यावसायिक संगठन व्यवस्था है, वो कैसी व्यवस्था है? खुली व्यवस्था है, सांस्कृतिक व्यवस्था है, नियंत्रित व्यवस्था है कि पर्यावरणीय व्यवस्था है? तो व्यावसायिक जो संगठन है, व्यवसाय संगठन की हम बात करें तो ये एक तरह की क्या है यहाँ पर, खुली व्यवस्था है। ए ऑप्शन हो जाएगा बिल्कुल सही। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। सारे आपके चैप्टर वाइज एमसीक्यू हैं। नेक्स्ट है, किसी व्यवसाय के परिवर्तन में निम्नलिखित क्रिया की जाती है। व्यापार की प्रकृति एवं रूप निश्चित करना, बी है उपयुक्त संगठन के प्रारूप का चुनाव, सी है व्यवसाय के स्थान का निर्धारण, की डी उपयुक्त सभी। तो किसी व्यवसाय के परिवर्तन के लिए निम्नलिखित कौन-कौन सी क्रियाएं होती हैं? तो सारे के सारे ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएंगे। व्यापार की प्रकृति एवं रूप निश्चित करना, उपयुक्त संगठन के लिए सही चुनाव करना, स्थान का निर्धारण करना, ये सारे के सारे ऑप्शन बिल्कुल सही हैं। तो डी ऑप्शन हो जाएगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी व्यवसाय के परिवर्तन का क्या उद्देश्य होता है? ऑब्जेक्टिव पूछा है, नवीन व्यवसाय का प्रारंभ मतलब नई नई चीज़ों का प्रारंभ करना, वर्तमान व्यवसाय का विस्तार, वर्तमान दो या अधिक इकाइयों का एकीकरण की डी उपयुक्त सभी। तो किसी व्यवसाय के परिवर्तन का जो ऑब्जेक्टिव होता है वो सारे के सारे सेकंड का डी ऑप्शन हो जाएगा बिल्कुल आपका सही। नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन है, परिवर्तन के कार्य को निम्नांकित रूप में चरणबद्ध कर सकते हैं। नवीन विचार की खोज एवं सोच, सी है आवश्यक संसाधनों का एकत्रीकरण, संबंधित अनुसंधान एवं सत्यापन। तो परिवर्तन के जो भी कार्य होते हैं उसको हम सारे के सारे ऑप्शन हो जाएंगे इसमें से सही। नए नए विचारों का मतलब जो भी है उसको खोज करना, सोचना, जो भी इम्पोर्टेंट संसाधन है उसको क्या करना, रिसोर्सेज को एकत्रित करना और उसको वेरीफाई करना, तो सारे के सारे ऑप्शन डी सही हो जाएंगे। नेक्स्ट है, परिवर्तन के अंतर्गत वित्त संबंधी निम्नांकित कार्य हैं। ए आईपीओ के लिए प्रविवरण का निर्गमन, बी है निर्गमन की सफलता के लिए उसका विपणन, सी है निर्गमित प्रतिभूति के लिस्टिंग की स्वीकृति प्राप्त करना की उपयुक्त सभी। तो परिवर्तन के अंतर्गत जो वित्त संबंधी निम्न कौन कौन से कार्य होते हैं, प्रविवरण का निर्गमन करना, उसका विपणन करना, प्लस उसके स्वीकृति प्राप्त करना, तो डी ऑप्शन हो जाएगा उपयुक्त सभी। नेक्स्ट है एक, एक ऐसा विशेषज्ञ जो व्यवसाय के परिवर्तन में पारंपरिक पारंगत है, पेशेवर प्रवर्तक कहलाता है, आवश्यकता पर प्रवर्तक कहलाता है, तकनीकी प्रवर्तक कहा जाता है, इनमें से कोई नहीं। तो एक ऐसा विशेषज्ञ जो व्यवसाय के परिवर्तन में पारंगत है, तो पेशेवर क्या है, प्रवर्तक कहलाता है। ए ऑप्शन हो जाएगा सही।
नेक्स्ट है, एक ऐसा विशेषज्ञ जो विधान, इंजीनियरिंग या सलाहकारिता संबंधित सेवाओं में दक्ष है। ए तकनीकी है प्रवर्तक <coughs> सॉरी <coughs> तकनीकी प्रवर्तक कहलाता है। बी है वृत्ति प्रवर्तक कहलाता है। पेशेवर प्रवर्तक कहलाता है कि इनमें से कोई नहीं। तो इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही। नेक्स्ट है, एक प्रवर्तक का उसके द्वारा प्रवर्तित कंपनी के साथ निम्नांकित संबंध होता है। एक एजेंट का, एक विश्वासित का, एक ट्रस्टी का कि इनमें से कोई नहीं। तो सी ऑप्शन हो जाएगा सही। प्रवर्तक को उसकी सेवाओं के लिए जो पारिश्रमिक निम्न रूप से दिया जा सकता है, नगद, उसके पक्ष में जो कंपनी की प्रतिभूति निर्गमित करके, व्यवसाय की विक्रय राशि पर निश्चित प्रतिशत कमीशन की डी सारे के सारे। तो डी ऑप्शन हो जाएगा उपरोक्त सभी। परिवर्तन के विधान संबंधी क्रियाओं में क्या चीज़ें शामिल होती हैं? संबंधित अधिकारियों में स्वीकृत प्राप्त करना, यदि आवश्यक हो तो औद्योगिक लाइसेंस प्राप्त करना, प्रविवरण दाखिल करना एवं सूचना स्वीकृत प्राप्त करना कि डी उपरोक्त सभी। तो डी ऑप्शन हो जाएगा सही। परिवर्तन के विधान संबंधी क्रियाओं में सारी की सारी चीज़ें क्या होती हैं यहाँ पर शामिल होती हैं। नेक्स्ट, एक सफल प्रवर्तक में निम्नांकित गुण होना चाहिए। सफल एवं प्रभावशाली व्यक्तित्व, विस्तृत एवं गहन ज्ञान, आत्मविश्वास की उपयुक्त सभी। तो एक सफल प्रवर्तक में कौन से गुण होने चाहिए? वो आत्मविश्वासी होना चाहिए, सफल होना चाहिए, विस्तृत एवं गहन उसके पास नॉलेज होना चाहिए। तो डी ऑप्शन हो जाएगा सही। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन समय में जो व्यवसायी का क्षेत्र था वो कैसा था? सीमित था, विस्तृत था, असीमित था, असीमित था कि इनमें से कोई नहीं। तो प्राचीन समय की पूछा यहाँ पर, तो व्यवसाय का जो क्षेत्र वो कैसा था? वो सीमित था। ए ऑप्शन हो जाएगा सही। नेक्स्ट सेकेंड है, औद्योगिक विकास एवं नियमन अधिनियम कब लागू हुआ? 1948, 1951, 1950 की 1971। औद्योगिक विकास एवं नियमन अधिनियम की बात करें तो ये लागू हुआ 1951 में। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार रिपीटेड क्वेश्चन है। ठीक है, व्यापारिक संगठन के स्वरूप कौन से कौन से होते हैं? एकाकी व्यापार, कंपनी, साझेदारी, इनमें से सभी। तो व्यापारिक संगठन में कौन कौन से होते हैं? इनमें से सभी होते हैं। अगर हम सोल प्रोप्राइटरशिप की बात करें, कंपनी, पार्टनरशिप, तो ये सारे सारे आपके किस में आते हैं? व्यापारिक संगठन में होते हैं। तो डी ऑप्शन हो जाएगा सही। उन उद्योगों के लिए लाइसेंस लेना आवश्यक है जिनकी विनियोजित पूंजी क्या हो, चार करोड़ से अधिक हो, दस करोड़ से अधिक हो, पाँच करोड़ से अधिक हो कि एक करोड़ से अधिक हो। तो उन इंडस्ट्रीज़ के लिए लाइसेंस लेना इंपॉर्टेंट होता है जिनकी विनियोजित जो पूंजी होती है पाँच करोड़ से अधिक हो। तो बी ऑप्शन हो जाएगा सही। ठीक है, व्यावसायिक सफलता के मूल तत्व होते हैं व्यवसायी का व्यक्तित्व, कुशल प्रबंध, पर्याप्त पूंजी की सभी। तो व्यावसायिक सफलता के जो मूल तत्व क्या होते हैं? व्यवसायी का व्यक्तित्व, उसका कुशल प्रबंध, पर्याप्त पूंजी। तो डी ऑप्शन हो जाएगा ये सभी।
ठीक है, और जितने भी एमसीक्यू बचे हैं नेक्स्ट वीडियो में इसको हम लोग कंप्लीट करेंगे। दो पार्ट में आपके एमसीक्यू जो है कंप्लीट हो जाएंगे। ठीक है, उससे बाहर आपको कोई भी क्वेश्चंस नहीं फंसेंगे। ओके, वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और टेलीग्राम लिंक से ज्वाइन हो जाए। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहाँ से आप टेलीग्राम लिंक से ज्वाइन हो जाइए, वहाँ आपको पीडीएफ मिल जाएगा। Okay, thank you.